Hindi Bible Message Prayer Center में आपका स्वागत है रोजाना हजारों लोग हमारे साथ सुभह शाम की प्रार्थना में शामिल होते हैं तथा बहुत लोग हमारे Prayer Tower के माध्यम से रोजाना प्रार्थना करवाते हैं लगातार प्रार्थना में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें पास आपके लिए योजना है हम लोग देखते हैं एजरा की किताब में जब इसराइली लोगों ने प्लान किया कि वह परमेश्य के भवन का निर्मान करेंगे और जब वह भवन का निर्मान करने लगे तो बाइबिल कहती है कि बहुत सारे लोग उनके विरोध में हो गए और उनके रास्ते में रुकावट बन गए उनको काम नहीं करने दिया उन्होंने रोक दिया उनके काम को एक वचन हम लोग पढ़ेंगे तो वहाँ पर परमेशु का वचन कहता है एजरा किताब उसका चार अध्याए चार और पांच पर यह दिया आप पढ़ेंगे तो वहाँ पर लिखा है तब उस देश के लोग यहूदियों के हाथ धिला करने और उन्हें डरा कर मंदिर बनाने में रुकावट डालने लगे लोग आकर उनके कारिये में रुकावट पैदा करने लगे हो सकता है आज लोग आपके कारियों में भी रुकावट पैदा कर रहे हो आप किसी काम को करने जा रहे हैं आप किसी काम को करना चाहते हैं आपने कोई योजना बनाई है लोग उसमें रुकावट डाल रहे हों आपको परिशान कर रहे हों आपको डरा धमका रहे हों तो परमेशु का वचन आज इसी परकार से हमसे बाचीट करता है पांच पद लिखता है कि फारस के राजा कुसरु के जीवन भर वरन फारस के राजा दारा के राजे के समय तक उन उस काम को रोकने के लिए, जो वकील थे, उन्हें भी पैसा देते रहे, रिष्वत देते रहे, ताकि ये काम रुका रहे, ताकि ये लोग परमेशवर के भावन का निर्माण न कर सके इनकी जो योजना है वो निस्वल हो जाए इसलिए उन्होंने पूरी ताकत से उस कारिय को रोकने की कोसिस की गूस दी रिस्वत दी लड़ने आए जो कुछ वो कर सकते थे उन्होंने किया सिकाईतें की राजाओं से हो सकता है आज लोग आपके विरोध में भी इसी प्रकार से काम कर रहे हों आपके विपक्ष में काम कर रहे हों आपके लिए रुकावटें बाधाईं पैदा कर रहे हों लोगों को घूस रिस्वत दे कर आपके काम में रुकावट डालना चाहते हैं और कर भी रही हूँ, हो सकता है इसलिए आप चिंती थेया परिशान है। लेकिन आज सुभह में परमेशो का वजण कहता है, कि जो यूक्त यहुआ करता है, उसे कोई भी रोक नहीं सकता। परमेशो ने इसराइलियों के लिए योजना बनाई है। एक युक्ति की है कि ये परमेशु का भोवन का निर्मान करेंगे लेकिन रुकावटें आ गई, बाधाएं आ गई है, विरोधी लोग आ गई है क्या ये रोख पाएंगे उसकाम को, नहीं रोख पाएंगे एक वचन हम और पढ़ेंगे, यसाय की किताब उसका 14 अध्याई और 27 पर लिखा है क्योंकि सैनाओं के यहवा ने युक्ति की है, कौन उसको टाल सकता है उसका हाथ बढ़ाया गया है, उसे कौन रोख सकता है अब परमेशुन ने अपना हाथ बढ़ा दिया है, क्या कोई इस हाथ को रोख सकता है नहीं, किसी के अंदर इतनी ताकत नहीं है, जो परमेशुन के हाथ को रोख दे कोई भी नहीं और अंत में परमेशुन ने ऐसा ही किया और उन विरोधी लोगों को उनसे दूर किया और अंत में उन्होंने परमेशु की भौवन का निर्माने क्योंकि कोई भी परमेशु की योजना को रोक नहीं सकता उसके हाथ को रोक नहीं सकता परमेशन ने मुसा से कहा कि मैं इसराइलियों को मिसर देश से छुडाऊंगा और फिरोन ने अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा दिया उन्हें रोकने के लिए लेकिन उन्हें रोक नहीं पाया क्योंकि परमेशन ने हाथ बढ़ा दिया है क्योंकि परमेश्यों ने युक्तिको कर दी है क्योंकि परमेश्यों ने योजना को बना दिया है क्योंकि परमेश्यों के मुख से सब्द निकल चुके हैं अब उन्हें कोई रोक नहीं सकता वो पूरा होकर ही रहेगा और ऐसा ही हुआ बाइवल में हर बार आप देखते हैं ऐसा ही हुआ क्योंकि परमेश्व की योजना को कोई टाल नहीं सकता परमेश्व के पास आपके लिए भी योजना है तो ये विरोधी लोग जो रुकावटें पैदा कर रहे हैं वो आपको रोक नहीं पाएंगे आपके कारियों को रोक नहीं पाएंगे हो सकता है कुस दिन तक रुकावट रहे लेकिन अंत क्या होगा अंत में ये होगा कि आप विजई होंगे अंत में ये होगा कि आप उस रुकावट पर विजई हो जाएंगे क्योंकि परमेशों आपके साथ नहीं प्रभू उस रुकाउट को उस बादा को उन लोगों को आपके जीवन से दूर कर देगे इसलिए परमेशों पर भरोसा रखें क्योंकि उसे कोई रोक नहीं सकता उसके हाथ पर भरूसा रखें क्योंकि उसके हाथ को कोई रोक नहीं सकता है उसकी योजना पर भरूसा रखें क्योंकि उसकी योजना को कोई टाल नहीं सकता कोई रोक नहीं सकता उसकी योजना को पूरा होने के लिए परमेश्व के पास आपके लिए उत्तम योजना है उस योजना पर भरूसा रहा है ये रुकावटें ये बाधाएं आपके जीवन से दूर हो जाए उलाल समुद्र रुकावट बनके उनके सामने खड़ा हो गया लेकिन क्या वो रोक पाया? नहीं परमेश्व ने हाक बढ़ाया और वो सब साफ हो गया उसने रास्ता छोड़ दिया इसी प्रकार से प्रव आपके जीवन में भी करेगा समय का इंतजार करेगा सही समय का इंतजार करेगा आपको लड़ने का आफशकता नहीं है उन विरोधियों से लड़ने क्या आउशकता नहीं है अपना मुकदमा परमेशो के हाथों में देए परमेशो आपके ओर से लड़ेगा और जानते हैं जब परमेशो आपके ओर से लड़ेगा तो आप विजएई तो होंगे उसके उपर आप सफल भी होंगे पर्थिस्यत्व होंगे और परमेश्य के अधुत अश्यरे कर्म को आप अपने जीवन में देखेंगे तो प्रभव आपको इस वजन के दोरा बहुत आइट से आसीच देगे आमेन में बहुत पड़ी थी अड़ाई साल से बेड में पड़ी थी तह में चलने उटने बटने में बहुत प्रोब्लम हो रही थी उससे मुझे इसु मसी ने अभी बेड से खड़ा किया है और एही मेरा गवाही है जैमसी की मैं आशक करती हूँ कि आपने इस गवाही को सुनकर बहुत तायच से आशिश पाई है आपके जीवन में भी परमेश्वन ने अद्बुत कारे किये हैं आप भी अपनी गवाही को हमें इस नंबर पर भेजें ताकि बहुत सारे लोग आपकी गवाही सुनकर आशिश पाएं आ कि आप इस आदर के और सम्मान के योग्ये हैं धनिवाद करते हैं पिता कि आप स्वर्ग में विराजमान हैं प्रभू हमारी विंति निवेदनों को सुनने के लिए आप हमारी प्रातनों को सुनकर उसका उत्तर हमेशा देते हैं अबबा हम आपका धनिवाद करते हैं जो साहियक के रूप में आपने हमें दिया है वो सदा हमें आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ में है पिता आपका धन्यवाद की तुने हमें अपने रज्ज का नागरिक बनाया है धन्यवाद हमारे गुनाहों को माफ किया है धनिवाद प्रभू आपने हमारा उद्धार किया है धनिवाद परमेश्व कि तुने अपनी स्वरूप और अपनी समानता में हमें बनाया है हमें रचा है खुदावन तुने हमें बहुमूल्य बनाया है प्रभू मैं धनिवाद करती हूँ पिता आपने हमें रोग मुक्त किया है, आपने अपनी सामट से हमें भरा है, आपने परमेश और पिता हमें आशीश दी हैं खुदा, आपका धनेवाद करती हूँ, आज हमारे साथ सुभा में जितने भी लोग शामिल हैं, खुदावन हम आपके नाम से उन्हें ब्लेस करते है राद भर में प्रभू आपने अपने पंखों की आड में हमें संभाले रखा, इस नए दिन में प्रभू हम सब जीवित रहकर तेरी उपास न कर पा रहे हैं, खुदावन मैं तेरा धनेवाद करते हैं और विशेश कर धनेवादी है आपके वचन के लिए जिसके द्वारा यदि आज बहुत से भाई बेन प्रभू जो हमारे साथ प्रात्न में शामिल है उनके रास्तों में प्रभू लोग रुकावटे पैदा कर रहे हैं उनके घर बनने के लिए उनके रिष्टे होने के लिए और भी बहुत सारी रुकावटे प्रभू इनके जीवन में है जो मन निश्य के द्वारा आ रही है प्रभू मैं प्रात्न करती हूं जिस प्रकार प्रभू इसराइलियों के सामने ऐसी लाल समुद्र एक रुकावट बनकर खड़ा था प्रभू तुने वहाँ पर अपनी यूपती को पूरा किया उसी प्रकार जो रुकावटे इन भाई बहनों क काम को पूरा होने में जो भी रुकावटे मनुष्य इनके विरोध में उठ खड़े हूं प्रभू येश्व आपसे प्रात्न है कि आप अपनी युक्तियों को इनके जीवन में सफल करे परमेश्यू पिता हर एक रुकावट को येश्यू मसी नासरी के नाम से इन भाई बह करते हैं इश्यू के नाम से खुदावन क्योंकि जो युक्ति आप करते हैं उस युक्ति को आप सफल करते हैं सच मेरे परमेश्यूर मैं धन्यवाद करती हूं पिता प्रभू मैं प्रात्न करती हूं इनके लिए आप रास्ते खोले प्रभू मनिश्य इनके विरोध में हैं परन्तु आप इनके पक्ष में हैं खुदावन, मैं धन्यवाद करती हूँ, आज जितने भी भाई बेन प्रभू अपनी विंद्यों को आपके आगे रख रहे हैं खुदावन, अपने बिजनस को लेकर, अपने लाइफ को लेकर, अपने वाइफ के लिए, अपने हस्बेन के प्रेयर रिक्वेस्ट लेकर, अपने बच्चों के लिए, उनके अच्छे भविश्य के लिए, उनके अच्छे लाइफ स्टाइल के लिए, उनके कैरेक्टर के लिए, उनके डिसिप्लिन के लिए, उनके चड़-चड़ाहट के लिए, बहुत से ऐसे निवेदन हैं उन हालातों पर विजय पाने पाएं प्रभू येश्यू के नाम से, खुदावन जो एडिक्शन में है, यदि इनके बच्चे, आज प्रभू बरबादी के ओर जा रहे हैं, प्रमेश्यू पिता, अनाग्यकारिता के ओर जा रहे हैं, अंदकार के ओर जा रहे हैं, प्रभू य परिवी तराई में होकर चलू तो भी हानी से न डरूँगा, क्योंकि तु मेरे साथ रहता है, परमेश्व प्रभू इन भाई बहनों के साथ, इनके परिवार, इनके बच्चों के साथ में तू रहता है, प्रभू ये एडिक्शन, ये बुरी लत, ये बुरी संगती, इनके जीवन से चली जाए, येश्व के नाम से, यदि प्रभू कोई भी ऐसा कैरक्टर इनके अंदर है प्रभू जी, ऐसे कोई गलत बाते हैं, प्रभू चुगली करने की आदत, इर्शाद, जलन करने की आदत, येश्व के नाम से चली जाए, घमन करने की आदत, येश्व के नाम से चली जाए, प्रभू आप इन्हें दीन और नम्र बनाए, परमिश्व पिता, धन्यवाद करते पिता, प्रभू आज जितने भी लोगों ने हमारे साथ मिलकर प्रातनाई की हैं प्रभू उनके जीवन में उनकी फैमली में आप कारे करें बहुत से ऐसे बहने प्रभू जो डर रही हैं व्याकुल हो रही हैं प्रभू कि उनके जीवन में आगे क्या होगा प्रवो इनकी इस डर को इस व्याकुलता को आप दूर करें बहुत से लोग इस समय बीमार हैं और गंभीर रोग से ग्रसित हैं उन्हें लगता है यह असंभव है परन्तु असंभव कारिया आप संभव करते हैं आप अपनी युक्तियों को सफल करते हैं खुदावन देशु मसी के नाम से हर एक जानलेवा बीमारी को पीडियों से चलने वाली बीमारी को कैंसर को टीउमर को अलसर को पैंक्रियाज में जो प्रॉबलम है इंकिस्टाइन में जो प्रॉबलम है स्टोन प्रॉबलम गुप्त रोग हाण्य की बीमारी हर प्रकार के गंभीर रोग को हम आग्या देते हैं इनके शरीर से नस्ठ हो येश्यो के नाम से तेरे वचन के द्वारा हम प्रभू हर एक बीमारी को नस्ठ होने के आग्या देते हैं तेरा वचन कहता है कि मैं ही तुम्हारा चंगा करने वाला परमीशर हूँ, तेरे कोड़े खाने से ये भाई, बहन, बच्चे, नौजवान, बुजर्ग लोग चंगे हो गएं पिता, प्रभू जिने प्रभू बार बार दौरे पढ़ते हैं पिता, येश्यू के नाम से दौर हट benevolenty, भाई को बॉलती हों पिता, प्रभू जिए गिरने के कारण प्रभू प्रभू इनकी बोन ड्या ब्रेक वी हैं, पिता, टूटी हैं प्रभू तो ये शु के नाम से नो हड़ी वों को जुटने की आग्या देते हैं, पिता. प्यारे परमेश्य पिता, डॉक्टर वो इन्हेंお neighbor करने के लिएHAHAHE- प्यारे प्यारे प्रभू इसी समे प्रभू जितने भी लोग mentally, प्रभू बहुत धिस्टर्ब है प्रिता. एश्यु के नाम से mentally इस्ट्रेस्ट। इननुके जीवन शे कवड़यों में सिस्ट है प्रभू ये शुके नाम से हर प्रकार की सिस्ट इस समय नस्ट हो जाए शुके नाम से प्रभू जिनके गुप्त रोग जिने गुप्त रोग है प्रभू और प्रभू ओवरी में प्रभू जिसके कारण प्रभू ये conceive नहीं कर पा रहे ये शुके नाम से प्रभू पिता इसी वक्त प्रभू इन बहनों के ओवरी से प्रभू जी उस सारी problem निकल कर चली जाए खुदावन ये conceive करने पाए ये शुके नाम से खुदा जितनी problem में घटी कमिया है प्रभू ये शुके नाम से इनके जीवन से चली जाए क्योंकि तो इनका चरवा है और इने कोई भी घटी कमी नहीं होगी प्रभू ये तो अपने लोगों के लिए सब कुछ का प्रबंद करता है पिता आज के दिन में दर्वाजे खुले रुकावटे दूर होने पाए प्रभू आज के दिन में हर प्रकार के फ्रॉड से गलत कामों से स्कैम से प्रभू जी धोके से प्रभू जी हर प्रकार के प्रभू माइन को डाइवर्ट करने वाली ब बोया है सो गुना फलवंत करें और जितने भी भाइबेन प्रभू अपनी कमाई को लेकर चिंतित हैं कि उनकी कमाई पर बरकत नहीं है प्रभू येश्यू आपकी बरकत इनकी कमाई पर हो और इनके ये निश्चे अपनी कमाई को खाने पाएं पिता धन्यवाद हर एक जन को आपके नाम से आशीज देते हैं येश्यू के नाम से प्रात्ना मांगते सुने और ग्रहन करें आमेन आमेन और आमेन